हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए अगस्त 2024 की लव टैरो रीडिंग। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अगस्त मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की एनर्जीज होंगी, क्या आप महसूस करेंगे, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अगस्त मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। इनफैक्ट जिस साइन के साथ आप सबसे ज़्यादा रेजोनेट करते हैं, आपको लगता है कि ये साइन आपका है, आप उस साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं अगस्त 2024 की लव टैरो रीडिंग। ये Capricorns आप लोगों के लिए देखेंगे अगस्त 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं four of pentacles and changing. और ये कार्ड्स एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज की बात करते हैं, जहाँ फोर ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड किसी चीज़ को होल्ड ऑन करने की बात करता है, कहीं थोड़ा सा रिजिड, थोड़ा सा फिक्सेटेड होने की बात करता है, वहीं चेंजिंग का कार्ड फ्लेक्सिबिलिटी की बात करता है, लेट गो करने की बात करता है। और यही एक कॉन्फ्लिक्ट कुछ टाइम से या अगस्त स्टार्टिंग में आपके मन में रह रही है। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है Partner की कोई बात बुरी लगी, Partner का कोई बिहेवियर, एटीट्यूड बुरा लगा और आप उसको लेट गो नहीं कर पा रहे हैं, कहीं मन ही मन आप लेट गो करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए देखिए ये Relationship ही हो सकता है और इसका मतलब ये नहीं है कि आप ब्रेकअप चाह रहे हैं। हो सकता है अगस्त स्टार्टिंग में आपको ऐसा लग रहा है कि भाई you know आप बहुत एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेना चाहते हैं, आप अपनी फीलिंग्स को नहीं एक्सप्रेस करना चाहते हैं और कहीं मन ही मन आप एक्सप्रेस भी करना चाहते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल्स दिए किस तरीके से एक होल्डिंग और, और लेटिंग गो वाली एनर्जीज में आप रहते हुए दिख रहे हैं। कोई चीज़ को आपने बहुत टाइटली पकड़ा हुआ है, यहाँ पर आपकी फीलिंग्स भी हो सकती हैं, या मैं ऐसा कह सकती हूँ कुछ के लिए उनकी फीलिंग्स लव Partner के लिए हो सकता है जिसको वो टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं, हालांकि एक्सप्रेस करना चाहते हैं। कुछ के लिए Partner के लिए गुस्सा हो सकता है, कुछ के लिए आपका कोई एटीट्यूड, आपका कोई बिहेवियर हो सकता है जिसको लेकर एक ज़िद आपने पकड़ी है और मन ही मन आपको लग रहा है कि भाई ये ज़िद ठीक नहीं है, आपको बदलना चाहिए अपना ये बिहेवियर। और इसी चीज़ को लेकर एक कॉन्फ्लिक्ट है। और कुछ के लिए आपके Partner का बिहेवियर हो सकता है जिसको अगेन आप होल्ड ऑन कर रहे हैं। होल्ड ऑन का मतलब आपको बुरा लग रहा है और आप कहीं लेट गो भी करना चाह रहे हैं। तो इस तरीके की एनर्जीज रह रही हैं और इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज भी मिड अगस्त के लिए In and out and the world reverse के कार्ड्स कहते हैं कि सॉरी द व्हील रिवर्स के कार्ड्स कहते हैं कि बहुत अप एंड डाउन आपकी एनर्जीज हो रही हैं। कभी आप बहुत ज़्यादा Relationship में एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, कभी आप एकदम से विड्रॉ कर लेते हैं, कभी आप बहुत एक प्यार मोहब्बत अपने Partner के लिए महसूस करते हैं, कभी आपको लगता है कि नहीं आपके मन में उतना प्यार पता नहीं है कि नहीं है, कभी आपको लगता है कि आपके Partner आपको चाहिए, कभी आपको लगता है पता नहीं आपको चाहिए नहीं चाहिए। तो यहाँ पे अगेन देखिए मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल दिया है, इस तरीके की एनर्जीज आपकी मिड अगस्त में रह सकती हैं जहाँ पे एक स्टेबिलिटी, एक श्योरिटी आप नहीं महसूस कर रहे हैं, कभी कुछ तो कभी कुछ आपकी फीलिंग, इमोशंस, सेंटिमेंट्स होते हुए दिख रहे हैं। और एंड अगस्त के लिए यहाँ पे एस ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि कुछ चीज़ों को एंड करके एक नई शुरुआत आप करना चाह रहे हैं। अब देखिए ये एंडिंग बिगनिंग भी सब Capricorns के लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए हो सकता है जो भी इश्यूज मसले हैं इनको एंड करके एक फ्रेश स्टार्ट, एक बहुत you know बोलते हैं ना नई बिगनिंग Partner के साथ करना चाह रहे हैं जिसमें एंथुजियाज्म है, एक्साइटमेंट है, मोटिवेशन है, लेकिन ऐसा नहीं कर पा रहे हैं। इसी एंडिंग बिगनिंग को लेकर इश्यूज मसले आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए इक्का दुक्का के लिए ये भी हो सकता है इस Relationship को ही आप किसी लेवल पे एंड करना चाह रहे हैं, अपनी लाइफ की एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं, लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए आपको ये एहसास हो सकता है कि भाई आपके मन में ना आपके Partner के लिए बहुत प्यार है, आप उनके लिए बहुत डिवोटेड हैं, डेडिकेटेड हैं। और देखिए कभी-कभी हमें इस चीज़ का एहसास होता है, कभी-कभी नहीं होता है। तो कहीं अगस्त एंड में इस चीज़ का काफ़ी एक एहसास Capricorns आपको होता हुआ दिख रहा है कि आपके Partner आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं या फिर बहुत डिवोटेड, बहुत डेडिकेटेड आप अपने Partner के लिए हैं। अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं day dreams and the emperor reverse, और ये कार्ड्स भी कहीं कॉन्ट्ररी एनर्जीज की बात करते हैं। डे ड्रीम के कार्ड को I don't know आप कितना देख पा रहे हैं, फिगर है ना ये कहीं एक लवी डवी सा Relationship या फिर लव केयर बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, यानी कि इसका एक ख्वाब देख रहे हैं। तो इसका मतलब यहाँ पर यही है कि आपके Partner आपके साथ एक लवी डवी बहुत ही लविंग केयरिंग वाला Relationship चाह रहे हैं और उसका ख्वाब देख रहे हैं, उसके बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए या तो एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाहते हैं, नहीं ले रहे हैं, या फिर जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं वो राइट डायरेक्शन में नहीं ले रहे हैं। होता है ना कभी-कभी हम सोच तो कुछ और रहे हैं, लेकिन जो हम कर रहे होते हैं ना वो एकदम से अलग होता है, एकदम से ऑपोजिट होता है। और थोड़े से एग्रेसिव भी होते हुए दिख रहे हैं, थोड़े से you know रफ रैश भी होते हुए दिख रहे हैं। और देखिए ये बिहेवियर देखकर आपको ऐसे लगता है कि लग सकता है कि पता नहीं इनके मन में आपके लिए प्यार है या नहीं है, बट ऐसा नहीं है। डे ड्रीमिंग का कार्ड कहता है कि स्पेशली अगस्त स्टार्टिंग में एक लव केयर या फिर एक बहुत लविंग Relationship आपके साथ वो चाह रहे हैं, उसका ख्वाब देख रहे हैं, लेकिन कहीं मिड अगस्त के बाद उनकी एनर्जीज में एक शिफ्ट आता हुआ दिख रहा है। सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि सरफेस लेवल के लिए आपसे कनेक्टेड है, आपके साथ एक गिव एंड टेक है, लेकिन मन ही मन इग्नोरिंग यू का कार्ड कहता है कि शायद इस Relationship को इग्नोर करना चाहते हैं। अब देखिए इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि वो एंड कर रहे हैं, ब्रेकअप कर रहे हैं। कभी-कभी होता है ना इंसान का नहीं ही फ्रेम ऑफ माइंड होता है बातें करने का, लव एक्सप्रेस करने का, तो कहीं किसी लेवल पे अगेन या तो इग्नोर कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं। और कभी-कभी ना आपको ऐसा लगता है सामने वाला टेक्निकली तो राइट है, मतलब आप पिन पॉइंट नहीं कर सकते, वो आपसे बात भी कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन वो एक वार्मथ मिसिंग होती है, वो एक लव केयर मिसिंग होता है। तो इस तरीके की एनर्जीज आपके Partner की रह सकती हैं। एंड एंड अगस्त के लिए hush hush and high priestess दोनों ही कार्ड्स कहीं सिमिलर सी एनर्जीज की बात करते हैं। और ये कार्ड कहते हैं कि थोड़ा सा वो विड्रॉ कर रहे हैं और आपको ऐसे लग सकता है कि वो आपसे कुछ छुपा रहे हैं, एक ट्रांसपेरेंसी नहीं मेंटेन कर रहे हैं। और अगर ऐसा आपको लग रहा है तो बिल्कुल सही है, क्योंकि ये कार्ड्स भी इन्हीं एनर्जीज को रिप्रेजेंट करते हैं। आपके Partner साइलेंटली कोई चीज़ कर रहे हैं, आपको नहीं बता रहे हैं, या फिर साइलेंट हैं अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस को लेकर। और फिर से मैं कहूँगी बहुत एक मिस्टीरियस सी एनर्जीज उनकी रह सकती हैं, जहाँ पे आपको ऐसा लगेगा कि पता नहीं इनके मन में क्या चल रहा है, पता नहीं ये क्या सोच रहे हैं, आपको समझ ही नहीं आ रहा है। तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज आपके Partner की रहती हुई दिख रही हैं। आप देखते हैं कि अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए सबसे पहला कार्ड है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक काफ़ी प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं। इनफैक्ट कुछ के लिए हो सकता है कि आप प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होना चाह रहे हैं लेकिन नहीं हो पा रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए एडिक्टेड का कार्ड कहता है या तो आप दोनों ही एक दूसरे के लिए बहुत एडिक्टेड हैं। होता है ना कि आदत ही पड़ गई है, चाह कर भी सामने वाले के बगैर रहा नहीं जा रहा, सामने वाले के ऊपर इमोशनल, मेंटल, फिजिकल इतनी डिपेंडेंसी हो गई है कि उसके बगैर कोई काम कर नहीं पा रहे, सोच नहीं पा रहे। कुछ ऐसी एनर्जीज कुछ Capricorns और उनके Partner के लिए हो सकती हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि थोड़े से रिजिड फिक्सेटेड हो रहे हैं। और हमने आपके लिए देखा Capricorns फोर ऑफ पेंटिकल्स में कि आप थोड़े से रिजिड फिक्सेटेड हो रहे हैं या कुछ Capricorns थोड़े से रिजिड फिक्सेटेड हो रहे हैं। और एडिक्टेड भी कहीं उसी चीज़ को रिप्रेजेंट करता है कि बहुत यू नो होल्ड ऑन किसी चीज़ को कर रहे हैं, चेंज नहीं होना चाह रहे हैं।
मिड अगस्त के लिए love is in the air का कार्ड कहता है कि आप दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए बहुत प्यार है, मोहब्बत है, लेकिन सरफेस लेवल के लिए सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि अवॉइड कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं। और आपके Partner के लिए इग्नोरिंग यू के कार्ड में हमने बहुत ही क्लियरली देखा कि वो कहीं किसी लेवल पे इग्नोर कर रहे हैं, उस तरीके से मैसेजेस का हो सकता है जवाब ना दे रहे हों, उस तरीके से आपके फ़ोन कॉल्स ना ले रहे हों जिस तरीके से वो नॉर्मली लेते हैं या फिर आप चाह रहे हैं। और आपकी भी एनर्जीज़ में इन एंड आउट का कार्ड कहता है कि आप भी कहीं ऑन एंड ऑफ हो रहे हैं, एक you know consistency के साथ चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं। और यहाँ पर सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड भी कहीं एस्केपिज्म वाली एनर्जीज़ की बात करता है, कुछ चीज़ों से बचते बचाते दिख रहे हैं, कुछ चीज़ों को अवॉइड करना चाह रहे हैं, इग्नोर करना चाह रहे हैं। और इसीलिए देखिए यहाँ पर सेवन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि एक कन्फ्यूजन सी रहती हुई दिख रही है, जहाँ पे आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को नहीं समझ में आ रहा कि वो इस सिचुएशन में क्या करें, क्या डिसीजन लें, क्या चॉइस लें। सोच तो बहुत रहे हैं लेकिन उस हिसाब से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं। तो देखिए अगस्त मंथ की एनर्जीज बेहतर हो सकती हैं। सबसे पहली चीज़, अगर Capricorns आप एक फ्लेक्सिबिलिटी अपनी एनर्जीज़ में लेकर आएँ, आप इस चीज़ को समझें कि किस चीज़ को आपने होल्ड ऑन करना है, किस चीज़ को आपने लेट गो करना है। कई बारी हम गलत चीज़ों को होल्ड ऑन कर रहे होते हैं, यानी कि जिन चीज़ों को हमें लेट गो करना होता है उसे हम होल्ड ऑन कर रहे होते हैं, जिसको होल्ड ऑन करना होता है उसको हम लेट गो कर रहे होते हैं। तो इसकी एक अंडरस्टैंडिंग आप रखें और कहीं बहुत श्योर हो चीज़ों को लेकर। और एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग दिख रहा है तो जब आप श्योर होंगे, क्लैरिटी आएगी, तो फिर एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट भी बरकरार होगा, उससे चीज़ें किसी लेवल पे बेहतर हो सकती हैं। देखिए आपके Partner के लिए हम गाइडेंस देने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि बियॉन्ड द पॉइंट Partner क्या करते हैं वो आपके कंट्रोल में नहीं है, लेकिन आपने अपनी एनर्जीज़ को बदला तो आप देखेंगे कि सामने से उनकी भी एनर्जीज़ बदल रही हैं। और किसी भी चीज़ को अवॉइड ना करें, इग्नोर ना करें, क्योंकि देखिए जॉइंट एनर्जीज़ में यहाँ पे सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि कुछ चीज़ों को इग्नोर कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं या फिर एक ट्रांसपेरेंसी नहीं रख रहे हैं, तो इस चीज़ को भी चेक करके करेक्ट करेंगे, चीज़ें बेहतर होंगी। और कहीं you know sure हो, क्लैरिटी लेकर आए, क्योंकि सेवन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि बहुत ज़्यादा माइंड में चीज़ें चल रही हैं, बहुत सारे ऑप्शंस चल रहे हैं और कहीं एक चीज़ पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं, एक चीज़ पे कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं। तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए अगस्त 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।